बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं Astro Tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में हम आपको बताएंगे मेष से लेकर मीन राशि का राशिफल, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी, पंचांग बताएंगे, दिन का हाल बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर करेगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है गुरुवार का, तारीख है 24 मार्च 2022, चैत्र कृष्ण सप्तमी पर चंद्रमा वृश्चिक राशि और ज्येष्ठा नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा 6, शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ दिशा रहेगी आग्नेय, राहुकाल रहेगा दोपहर को एक बजकर उनसठ मिनट से लेकर शाम को तीन बजकर इकतीस मिनट तक। रवि योग रहेगा सुबह छह बजकर इक्कीस मिनट से लेके शाम को साढ़े पाँच बजे तक का। भद्रा रहेगी सुबह छह इक्कीस से लेकर के दोपहर एक बजकर बारह मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा शाम को चार बजकर आठ मिनट से लेकर साढ़े पाँच बजे तक। और विशेष क्या है, शीतला सप्तमी है, इसी को ही बासोड़ा कहते हैं। खास दिन है जिस दिन बासी भोजन पकाया जाता है, शीतला का पूजन किया जाता है और बासी भोजन अष्टमी पर भी खाया जाता है, यानी कि अगले दिन भी। और हमारा जो विशेष उपाय है वो भी माता शीतला से, शीतला सप्तमी से जुड़ा हुआ है। बताएंगे आपको बीमारियों से कैसे छुटकारा मिलेगा, उसके लिए राशिफल आपको आखिर तक देखना पड़ेगा। तो चलिए अब राशिफल की शुरुआत करेंगे। राशि नंबर एक मेष यानी कि एरीज के साथ में। दफ्तर में रुके हुए काम पूरे होंगे, सहकर्मी सहयोग करेंगे, व्यक्तित्व में निखार आएगा, व्यापार में वृद्धि होगी, समाज में सम्मान बढ़ेगा, घूमने फिरने भी जाएंगे। उपाय ये करें कि पक्षियों के लिए पीली सरसों रखें। शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। दफ्तर का काम जल्द निपटाएंगे, हर काम में सफलता मिलेगी, पुराने दोस्तों के साथ में घूमने जाएंगे, मीडिया कर्मी इस राशि के सफल रहेंगे, परिजनों से खुशखबरी मिलेगी। उपाय यह करें कि कागज पर हल्दी से श्रीम लिखकर पर्स में रखें। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। तीसरी राशि मिथुन यानी जमनाई की बात करेंगे। रोजगार मिलने के योग हैं, नई जिम्मेदारियां बढ़ेंगी, जीवन साथी का पूरा सहयोग मिलेगा, माता के सेहत में सुधार आएगा, पुराने मित्रों से मुलाकात होगी। उपाय ये करें कि पीले रंग के कपड़े पहने। शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। दफ्तर में नई जिम्मेदारी मिलेगी, सामने आई हुई चुनौतियों का डटकर सामना करेंगे, कोई भी काम जल्दबाजी में ना करें, सेहत पर ध्यान दें, भाषा पर काबू रखें। उपाय ये करें कि चना दाल के दाने जल प्रवाह करें। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। कार्यक्षेत्र में चली आ रही दिक्कतें कम होंगी, धन संबंधी परेशानियां आएंगी, फिजूल खर्च से बचें, सलाह लेकर ही संपत्ति में निवेश करें, कारोबारी यात्रा के योग हैं। उपाय ये करें कि पीपल पर पीले फूल चढ़ाएं। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी।
छठी राशि कन्या यानी वर्गों की बात करेंगे। कार्यक्षेत्र में बड़ा अवसर मिलेगा, सोच में सकारात्मकता आएगी, खास दोस्त की सलाह कारगर सिद्ध होगी, धार्मिक काम में रुचि बढ़ेगी, दाम्पत्य संबंध जो है वो मधुर रहेंगे। उपाय ये करें कि धर्मस्थल में पीले फूल चढ़ाएं। शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। बात करेंगे सातवीं राशि तुला यानी लिब्रा की। अचानक धन लाभ के योग हैं, पुरानी बातों को लेकर तनाव रहेगा, कानूनी मामले सफल रहेंगे, दफ्तर के काम में चुनौती आएगी, पारिवारिक स्थिति बेहतर रहेगी। उपाय ये करें कि पानी में हल्दी मिलाकर पीपल पर चढ़ाएं। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। कार्यक्षेत्र में लोगों का भरोसा बढ़ेगा, नौकरी में प्रमोशन के योग हैं, अधिकारी सहयोग देंगे, छात्रों का मन जो है वो पढ़ाई में लगेगा, कुंवारों को विवाह प्रस्ताव मिलेंगे। उपाय ये करें कि दूध में शहद मिलाकर पिएं। शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। नवी राशि धनु यानी सेजिटेरियस की बात करेंगे। कामकाज में सफलता मिलेगी, आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी, दफ्तर में अधिकारी तारीफ करेंगे, जीवन साथी से उपहार मिलेगा, शिक्षक छात्रों को सहयोग देंगे। उपाय ये करें कि पीले स्केच पेन से ममह लिखकर जेब में रखें। शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। समय उतार चढ़ाव भरा रहेगा, दफ्तर में सावधानी से काम करें, मेहनत के अनुरूप फल कुछ कम मिलेगा या नहीं मिलेगा, भाषा पर काबू रखें, परिवार के साथ में समय बिताएंगे। उपाय ये करें कि उत्तर पूर्व मुखी होकर धार्मिक पाठ करें। शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। रोजगार में तरक्की मिलेगी, रचनात्मक काम में रुचि बढ़ेगी, मनोबल में वृद्धि होगी, कुंवारों को विवाह प्रस्ताव मिलेंगे, परिजनों के साथ में खरीदारी करने जाएंगे। उपाय ये करें कि पूजा घर में केले चढ़ाएं। शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। धन संबंधी दिक्कतें दूर होंगी, मन में शांति रहेगी, पूर्व में बनाई योजनाओं पर काम शुरू करेंगे, खास लोगों से मुलाकात होगी, दाम्पत्य में मजबूती आएगी। उपाय ये करें कि घर की उत्तर पूर्व दिशा में पानी का बर्तन रखें। शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का। वो विशेष उपाय जो बीमारियों से आपको छुटकारा दिलाएगा। देखिए खास दिन है, देवी शीतला के पूजन का दिन है, शीतला सप्तमी है, सब बासोड़ा भी कहते हैं। सप्तमी और अष्टमी पर विशेष रूप से बरगद और देवी शीतला के पूजन का विधान है। ऐसे में क्या करें, देवी शीतला की पूजा करें और खट्टे दही का भोग लगाएं देवी शीतला पर, और जो भोग लगा हुआ दही है इसे बरगद पर चढ़ाएं। बीमारियों से निश्चित छुटकारा मिलेगा। और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, श्रीम शीतलाय नमः। आश्वस्त करता हूं हर तरह की बीमारी समाप्त होगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।